हेलो फ्रेंड्स, आप मुकेश गोयल। आई होप कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो इकोनॉमिक सर्वे है 2022-23, उसके बारे में बात करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि कहाँ-कहाँ से क्वेश्चंस आपसे पूछा जा सकता है डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। लाइक यूजीसी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, UGC NET में कहाँ, Paper-1 में कहाँ, और पेपर 2 इन्वायरमेंटल साइंस में पूछा जा सकता है, क्योंकि इन्वायरमेंटल साइंस से काफ़ी सारी चीज़ें अपडेट हुई है। और Paper-1 में पीपल डेवलपमेंट इन्वायरमेंट लगता है तो वहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यूपीएससी में आपको पता है आईएएस में तो बहुत ही फेवरेट, अ, ये रहता है सेशन, क्योंकि इन्वायरमेंटल साइंस से जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी से क्वेश्चंस अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो बहुत शांति से सुनना है, आराम से रिलैक्स होकर, हर एक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो बात करेंगे इकोनॉमिक सर्वे जो आर्थिक समीक्षा है 2022-23, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, किस तरह से हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को समझना है, ध्यान रखना है। ठीक है, चलो ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से चीज़ को शांत करके सारी चीज़ों को समझना है फ्रेंड्स। अब बेसिकली, अ, सबसे पहले हम क्लाइमेट चेंज की बात करें, जलवायु परिवर्तन के बारे में बात करें, जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण के बारे में इसमें क्या जिक्र किया गया है। तो एक ईयर है, तो वो ईयर है 2070, 2070 के बारे में बात की गई है। ये डायरेक्ट आपसे यूजीसी क्वेश्चन पूछ सकता है या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत ने, अ, जो कब कौन सी ईयर के लिए नेट जीरो का कमिटमेंट किया है। नेट जीरो का कमिटमेंट मतलब कि हम जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, हरित ग्रह प्रभाव वाली जो भी गैसेज है, उसका उत्सर्जन है, इमिशन है, वो जीरो कर देंगे। कौन सी ईयर तक की बात की है, ये कमिटमेंट किया है 2070 की साल तक इन्होंने ये बात बोली है। ठीक है ना। बेसिकली अगर हम बात देखें ना तो भारत इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल नहीं है, अ, जो ग्रीन हाउस गैसेज के इमिशन के लिए, जितना डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जितना विकसित देश हैं, उतना ज़्यादा भारत है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। लेकिन भारत फिर भी अपना एक आगे एक स्टेप ले रहा है कि हम 2070 तक, टिल 2070 तक हम जो इगो-, अ, जो ग्रीन हाउस गैसेज का इमिशन है वो बिल्कुल क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, नेट जीरो की तरफ चले जाएंगे। तो एक तो आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ये याद रखनी है जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है फ्रेंड्स। अगर बेसिकली बात करें तो एक यहाँ पे नोट है, इस नोट में बड़ा अच्छे से नोट की तरह संभाल के रखना है। इसमें लिखा हुआ है the global nature of the problem makes India one of the most vulnerable region despite having contribute only 4% in the cumulative global emission अगर, uh, for the period of 52 2019। अगर हम बात करें जितना वैश्विक लेवल पे यानी ग्लोबल लेवल पे उत्सर्जन हो रहा है, उसका अगर भारत का देखें तो कंट्रीब्यूशन ओनली कितना है, फोर परसेंट है। कितना है, फोर परसेंट। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत है वो ग्लोबल इमिशन का कितना कंट्रीब्यूशन करता है, तो लगभग फोर परसेंट करता है। तो अगर अगर हम एक पीरियड लें 1850 से 2019 तक का, तो भारत का कंट्रीब्यूशन फोर परसेंट है ओनली। लेकिन आपको पता है आ, हम कितना मतलब प्रभावित तो बहुत ज़्यादा हैं, है ना, क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो विकसित देश हैं, उन्होंने रिसोर्स का यूज करके डेवलपमेंट तो कर लिया और वो हम पे कह रहे हैं कि आप अब इमिशन कम कर दो, इमिशन कम कर दो, मतलब हम विकास ना करें, ऐसा नहीं है, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमें करना होगा, धारणीय विकास हमें करना होगा, लेकिन कंट्रीब्यूट तो सभी को करना होगा। वो डेवलप हुए हैं, जो विकसित राष्ट्र बने हैं, वो भी तो रिसोर्स का यूज करके बने हैं, ठीक है। तो चीज़ों को एकदम बिल्कुल जैसे पेरिस एग्रीमेंट हुआ 2015 में, है ना, तो उसमें यही तो बात हुई कि जो विकसित देश हैं वो कुछ फंड करेंगे, है ना, उसका भी थोड़ा सा क्लियर वो नहीं बन पा रहा है। तो बेसिकली ये है कि भारत कहीं ना कहीं इफेक्ट तो बहुत हो रहा है, लेकिन इसका अगर कंट्रीब्यूशन देखें ग्लोबल इमिशन में ओनली फोर परसेंट का है, ठीक है। तो हाँ, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कितना परसेंट का है, तो फोर परसेंट का अगर ग्लोबली देखें वैश्विक लेवल पे, है ना, तो लगभग चार परसेंट का योगदान देता है भारत। और अगर आ, मैं नेट जीरो की बात करूं कि कौन से देश ने कब तक अपना नेट जीरो इमिशन की बात करी है, तो आपसे क्या पता भारत के अलावा कुछ और देश के बारे में भी पूछ ले और कंट्रीज के बारे में भी पूछ ले। जैसे अगर भारत ने 2070 तक की बात की है, है ना, कि 2070 तक हम क्या कर लेंगे, हमारा जो नेट इमिशन है वो नेट जीरो कर देंगे। ऐसे ही अगर बात करें चाइना, इंडोनेशिया, रशियन फेडरेशन की बात करें और साउथ अरेबिया की बात करें तो 2060 की बात करी है, 2060 की बात करी है। अगर बात करें तुर्की की तो दो हज़ार तिरपन, और कुछ बहुत सारी कंट्री है like Argentina, Australia, Brazil, Canada, EU है, फ्रांस है, इटली है, Japan, South Africa, Republic of Korea, UK, USA, इन्होंने 2050 तक की ये बात की है कि हम नेट जीरो का जो इमिशन है वो क्या इमिशन है वो नेट जीरो कर देंगे। और जर्मनी ने बेसिकली 2045 तक, 2045 तक की बात की है। तो अब हमें ये देख के लग रहा होगा आपको ये डाटा देख के कि भारत ने इतना लंबा टारगेट, यानी कि ये तो पहले ही नेट जीरो की बात कर रहे हैं, भारत फिर ऐसा क्यों कर रहा है। एक्चुअली में जो ये कंट्रीज हैं आप देख रहे हैं जिन्होंने दो हज़ार तिरपन तक की बात की है, 2050 तक की बात की है या 2045 तक की बात करी है, ये पहले से एक तरह से इसमें देखोगे तो विकसित राष्ट्र है, इसमें डेवलप्ड कंट्रीज ज़्यादातर हैं, विकसित राष्ट्र हैं, इन्होंने पहले ही रिसोर्स का इतना यूज कर लिया है, है ना, तो अब इनको नेट जीरो तक इमिशन तक पहुंचने की ज़्यादा समय नहीं लगेगा। भारत से वो कम ही समय ले रहे हैं काफ़ी, इसीलिए क्योंकि पहले बहुत ज़्यादा रिसोर्स यूज कर चुके हैं और अपना एक चरम बिंदु तक कहीं ना कहीं विकसित राष्ट्र बन चुके हैं। और इसीलिए भारत ने कहा भी हमें उतना तो कुछ करने दो ना, हमें एक उस श्रेणी में तो आने दो कि आप लोगों ने यूज करके आप डेवलप बने तो हमें आने तो दो, हमें तो थोड़ा और टाइम दो। तो हम 2070 तक नेट जीरो तक ले आएंगे, ठीक है, ये बात बोली है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, बेसिकली हायरार्की सेट करने में पूछा जा सकता है कि कौन सा देश कब तक अपना नेट जीरो एमिशन की बात करता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर मैं आगे एक आपको पता है नोबेल पुरस्कार विजेता है जिनका नाम है थॉमस शेलिंग, और इन्होंने 2005 में ये नोबेल प्राइज विनर है। इन्होंने क्या कहा था, उन्होंने एक तर्क दिया था, एक आर्ग्यू किया था कि जलवायु परिवर्तन से निपटने का सबसे प्रभावी तरीका है राष्ट्रों को पहले तरक्की करना देना चाहिए, है ना। मतलब argued that the most effective way to combat climate change was to let nations grow first. Basically बात यही हो रही है ना कि पहले राष्ट्रों को विकसित होने दें, उसके बाद आप बात करें कि हाँ अभी हमें जल क्लाइमेट चेंज से निपटने की बात करनी चाहिए। अब आप सारे रिसोर्स को यूज़ करके डेवलप्ड कंट्री की श्रेणी में आ गए हैं और जो दूसरे कंट्रीज हैं जो डेवलप होना चाह रहे हैं, विकसित होना चाह रहे हैं, उनको आप ये कह के रोक रहे हैं कि भी ग्रीन हाउस एमिशन कम करिए, ग्रीन हाउस गैसेज का एमिशन कम करिए, अभी आप सीधा सा ये कह कि डेवलपमेंट मत करिए, आप पहले उनको डेवलप तो होने दें। हाँ, तो एक धीरे धीरे एक फंडा लेके आना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, सतत विकास हो, इस तरह की बात है। तो आपसे ये भी लाइन पूछी जा सकती है कि ये किसने कोट किया है या किसने ये तर्क दिया है, तो थॉमस शेलिंग ने ये बोला है, ये इनका ध्यान रखना, बेसिकली पूछ लेते हैं। आगे बात करें तो ये जो national action plan on climate change है आठ N A P C C, यहाँ से भी आपसे यूजीसी क्वेश्चन पूछती है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। यूजीसी भी और सिविल सर्विसेज यूपीएससी भी पूछ लेती है और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स भी पूछ लेते हैं। ये भारत के एन भारत के हैं, ये आठ नेशनल मिशन है N A P C C, national action plan on climate change, और इन्होंने क्या क्या कितना अचीवमेंट कर लिया, ये डाटा आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन पूछी जा सकती है। तो मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। अगर बेसिकली बात करें तो ये आठ जो मिशन है भारत के, ये क्या क्या है, जैसे आपने सुना होगा millennium development goal, sustainable development goals हैं, ये तो पूरा ग्लोबली लेवल पे है कि millennium development goal, sustainable development goal की बात करते हैं। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल आठ है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सत्रह है। वैसे ही नेशनल एक्शन है, ये plan national action plan on climate change है, ये अपने राष्ट्र के हैं आठ, और उन्होंने कौन कौन से आठ मिशन हैं, इनसे भी आपसे यूजीसी क्वेश्चन पूछ लेती है कि national action plan climate change में कौन कौन से आठ मिशन हैं और उन मिशन में से कितना इन्होंने हमने अचीव कर लिया, हमने कितना अचीव कर लिया, ये भी आपसे पूछ लेते हैं। तो अगर बात करें राष्ट्रीय सौर मिशन की बात करें, सोलर मिशन की बात करें, तो sixty sixty one point sixty two gigawatt और सौर ऊर्जा क्षमता अधिष्ठापित किया गया। मतलब अभी तक की अगर हम बात करें, जब इकोनॉमिक सर्वे की बात हुई है उसमें डाटा दिया हुआ है कि हमने 61.62 गीगावाट सौर ऊर्जा की क्षमता का निर्माण कर लिया है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है। ये अपना जो national action plan और क्लाइमेट चेंज है उसमें से एक प्लान है सोलर मिशन का। एक है उन्नत ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, इसको इंग्लिश में भी पढ़ेंगे हम। इसमें हमने क्या कर लिया है, 6.63 मिलियन टन तेल समतुल्य के ऊर्जा बचत लक्ष्य के लिए यह हमने कर लिया, 6.63 मिलियन टन टन, ठीक है। मतलब हम इतनी ऊर्जा तो तेल से प्राप्त करते, इतना हमने उन्नत ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन जो बनाया था, मतलब अच्छी क्वालिटी की ऊर्जा बना ली है। जितनी ऊर्जा हम तेल से बनाते, कितनी ते, अगर तेल करते फॉसिल फ्यूल का यूज करते तो हमें वो ऊर्जा मिलती 6.63 मिलियन टन। इसके बराबर की ऊर्जा हमने जो अच्छे रिसोर्स हैं, मतलब अच्छे संसाधन हैं, वहाँ से ऊर्जा का निर्माण कर लिया है। यानी कि हमने ग्रीन हाउस एमिशन को एक तरह से कम ही किया है, क्योंकि हमने तेल का यूज ना करके उसके बराबर की ऊर्जा दूसरे उन्नत ऊर्जा के जो सोर्स है वहाँ से हमने बना ली है। ठीक है, ये एक अलग दूसरा हमारा मिशन है। एक है सतत प्रयास पर राष्ट्रीय मिशन, इसमें हमने लगभग क्या किया है, 700 जो 21 किलोमीटर का जो मेट्रो रेल नेटवर्क है वो चालू हो गया है। ठीक है, उसमें 62.7 लाख लाख जो व्यक्तिगत घरेलू शौचालय, 6.2 लाख सामुदायिक एवं सार्वजनिक शौचालयों का निर्माण किया गया। बेसिकली जो आठ मिशन है इसमें क्या क्या हमने अचीव किया है। हरित भारत के लिए राष्ट्रीय मिशन में हमने 2.1 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में जो वनीकरण किया है उसके लक्ष्य के लिए six two six point nine six crore रुपए हमने लगाए हैं। राष्ट्रीय जल मिशन की बात करें तो जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2022 ये भी हमने किया है कि हम अच्छे से पानी को बचाएं। ऐसे जलवायु परिवर्तन के लिए रणनीति ज्ञान पर मिशन जो है, जलवायु परिवर्तन के लिए 12 उत्कृष्टता केंद्र बनाए गए हैं और उन्हें मजबूत किया गया है। हिमालय का जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसको बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन क्या है, अंतर विश्वविद्यालय संघ बनाए गए हैं, आठ प्रमुख अनुसंधान विकास कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। और सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन है, जैविक खेती के तहत 0.15 लाख हेक्टेयर और सूक्ष्म सिंचाई के तहत 10 लाख हेक्टेयर को कवर करने का प्रमुख लक्ष्य रखा गया। तो बेसिकली ये जो national action plan on climate change है, भारत के जो आठ है उनमें हमने क्या क्या अचीव कर लिया है, इस तरह की बातें की गई। और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये भी कि कौन कौन से हैं, कितना हमने अचीव कर लिया। इसी चीज को मैं इस टेबल को आपको इंग्लिश में भी शो करवा देता हूँ फ्रेंड्स, ये भी ध्यान रखना। और इसकी जो पीडीएफ है ना, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम जो लिंक है S W M G U G C net, S W M G U G C net के नाम से अपना टेलीग्राम है, वहाँ पे पूरी पीडीएफ शेयर कर दूंगा। तो अगर आपको चाहिए तो वहाँ से आप ये डाउनलोड कर सकते हो S W M G U G C net के नाम से। ठीक है, इसमें मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वही है ये सारे आठ के मिशन, सोलर मिशन जो हमने बात की थी, national mission of for enhance energy efficiency, national mission on sustainable habitat यानी कि धारणीय जो आवास है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, ठीक है ना, सस्टेनेबल हैबिटेट, आवास को डिस्टर्ब ना करें हम। National mission for green India, national water mission, national mission on strategic knowledge for climate change, national mission for sustainable Himalaya system and national Himalaya ecosystem and national mission for sustainable agriculture. ये आठ के आठ जो मिशन है इसमें हमने कितना अचीव किया है ये सब आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। हमने हिंदी में डिस्कस भी कर लिए और इन बातों को ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर हम आगे चलें फ्रेंड्स, आगे कुछ बातें करें, एक एनडीसी के बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एनडीसी क्या है? एनडीसी एनडीसी का अगर फुल फॉर्म की बात करें तो ये है नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन की बात करता है, जो पेरिस समझौता हुआ था 2015 में। और आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है फ्रेंड्स, अगर आपको याद है तो, आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो, जो पेरिस समझौता हुआ था जो 2015 में, वो कौन सा कोप था? कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, कौन सा कोप था आपको बताना है, नंबर कितना था, ठीक है, कौन से नंबर का कोप था ये आपको बताना है। तो बेसिकली जो पेरिस समझौता हुआ उसका जो आर्टिकल फोर था, यानी कि उसका अनुच्छेद चार है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अनुच्छेद चार में पेरिस एग्रीमेंट में एनडीसी के बारे में बात बोला गया है। और एनडीसी में क्या कहा है कि जो प्रत्येक पार्टी है वो हर पाँच वर्ष में अपने एनडीसी को संप्रेषित या अद्यतन करेगा। कहने का मतलब हर, ये भी आप पूछ सकते हैं कि कितने कितने साल में वो करेंगे, पाँच साल में। बेसिकली नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, कितना कंट्रीब्यूशन है उसका ग्रीन हाउस गैस के इमिशन को कम करने में, ये सारी बातें हर पाँच साल में उसको अपडेट करना पड़ेगा। एनडीसी का मतलब है नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, है ना, दृढ़ निश्चय से, राष्ट्रीय दृढ़ निश्चय उसका जो भागीदारी है उसके बारे में बात की गई है। और प्रत्येक पार्टी जो उसमें पेरिस एग्रीमेंट में है उसको हर पाँच साल में अपना जो चीज़ें अपडेट करनी पड़ेगी, ठीक है। और ये कौन से आर्टिकल में लिखा गया है? आर्टिकल फोर। किसके आर्टिकल फोर में? जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ 2015 में, इसमें ये बोला गया है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बात करूं इंडिया के बारे में तो इंडिया ने अपना जो फर्स्ट सबमिट किया एनडीसी टू यूएनएफ ट्रिपल सी, वो किया 2015 में और ये अपडेट किया 2022 में, ठीक है ना। बेसिकली कोविड की वजह से थोड़ा सा डिले, और इन्होंने अपडेट किया 2022 में। तो आपसे पूछा जा सकता है कि भारत ने कब U N F triple C का मतलब तो समझते होंगे, United Nation Framework Convention on Climate Change. तो एनडीसी इन्होंने जो नेशनल डिटरमाइंड जो अपना था उन्होंने कब, इंडिया ने कब सबमिट किया, तो अक्टूबर 2015 में सबमिट किया। और अपडेट कब हुआ, इसको अपडेट किया है अगस्त 2022 में, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात? बेसिकली शांति से, आराम से, चित्त को रिलैक्स करके सुनना। अब आप कोप सुनते हो, जैसे अभी मैंने आपसे कोप से क्वेश्चन पूछा था कि जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ वो कौन सी कोप थी, अभी बात हुई थी ना, तो वैसे ही आपसे अभी दो कोप हुई है, कोप 27 और कोप 15। तो अभी एक टाइम में दो कैसे, ये तो 15 नंबर है, ये 27 है। कोप, कोप का मतलब है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। जो कोप 27 है और कोप 15 है, बेसिकली अभी हुई है ये। अगर मैं बात करूं कोप 15, ये हुई है सात से 19 दिसंबर 2022 को, ठीक है, सात से 19 दिसंबर 2022 को ये मॉन्ट्रियल कनाडा में हुई। और कोप जो 27 है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 27 है, ये आपको पता है कहाँ हुई है, ये अभी अगर बात करें इजिप्ट में हुई है, आपको पता ही होगा। ये हुई 6 से 20 नवंबर 2022 को हुई है ना, इजिप्ट में, मिस्र में हुई, पता है ना आपको। तो बेसिकली ये डिफरेंस क्या है, जो कोप 27 है वो किससे है, अगर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो 27 है वो क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। किससे संबंधित है? क्लाइमेट चेंज से। और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15 है वो बेसिकली किससे, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है। तो कंफ्यूज मत हो जाना कि यार कोप 27 पढ़ के आया मैं तो ये कोप 15 तो बहुत पहले हुई थी, गिनने लग गई। अरे नहीं, ये जो कोप 15 की बात कर रहा है वो बायोडाइवर्सिटी से। तो ये नीचे लिखा भी हुआ है, biodiversity COPs are separate from climate COPs, है ना। जो क्लाइमेट चेंज पे कॉप्स हो रही है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, उससे अलग है बायोडाइवर्सिटी की वाली कॉप, जैव विविधता वाली। COP 15 was concerned with the biodiversity, while COP 27 sought for the 27th Conference of the Parties of the United Nations Framework Convention on Climate Change. Basically COP 27 climate change पे है और COP 15 जो है वो बायोडाइवर्सिटी पे है, जैव विविधता पे। तो याद रखना, आपसे कोप 15 और कोप 27 पूछे तो कोई मिसमैच मत कर देना दिमाग में, वो बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है और वो क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अगर आगे बात करें, जो ये हमने बात करी थी नेशनल, जो भारत ने अभी 2015 के अंदर अपना डिटर्मिनेशन सबमिट किया और 2022 में उसको अपडेट किया, तो उसकी कुछ एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है कि कुछ भारत के कुछ क्वांटिटेटिव क्या बनाए गए थे, अचीवमेंट बनाए गए थे कि हमें ये करना है, ये करना है। उसमें से कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है कि क्या किया है। तो इसमें लिखा हुआ है, one of the three quantifiable targets of India NDC is to achieve an additional carbon sink of 2.5 billion to 3 billion tons through additional forest and tree cover by 2030। क्या है कि भारत के एनडीसी के जो तीन मात्रात्मक लक्ष्य हैं उनमें से एक है वर्ष 2030 तक अतिरिक्त वन और वृक्षों के आवरण के माध्यम से कि हम ज़्यादा फॉरेस्ट लगाएंगे, है ना, वृक्ष का आवरण ज़्यादा करेंगे, उसके माध्यम से 2.5 बिलियन से 30 बिलियन टन अतिरिक्त कार्बन सिंक प्राप्त करेंगे। सॉरी थ्री, 2.5 बिलियन से 3 बिलियन, है ना, 30 नहीं, sorry, extremely very sorry, 3 billion ton तक हम क्या करेंगे, कार्बन सिंक प्राप्त करेंगे। यानी कि जो कार्बन सिंक करेंगे हम फॉरेस्ट कवर बढ़ाएंगे, और फॉरेस्ट कवर आपको पता है, फॉरेस्ट आप कार्बन सिंक करता है, फोटोसिंथेसिस करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है ना, तो कार्बन सिंक बन गया, और फोटोसिंथेसिस से ऑक्सीजन छोड़ता है तो कार्बन सिंक करता है। तो ये कह रहे हैं कि हम बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट कवर करेंगे और फॉरेस्ट कवर करने से जो 2.5 बिलियन हम कार्बन सिंक कर रहे हैं उससे लेके हम 3 बिलियन टन तक पहुंच जाएंगे। कब तक? 2030 तक। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है। ये आपको पेपर 2 इन्वायरमेंट साइंस में भी यहाँ से पूछा जा सकता है, और बेसिकली आपका जो यूपीएससी में इन्वायरमेंट इकोलॉजी है वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और बाद में है the country rank third globally with respect to the net gain in average annual forest area between 2010 to 2020। ये कह रहा है कि वर्ष 2010 और 2020 के बीच की अवधि में औसत वार्षिक वन क्षेत्र की जो निवल वृद्धि हुई है, यानी कि जो एनुअल फॉरेस्ट एरिया जो बढ़ा है ग्लोबली, वो वैश्विक स्तर पर भारत का तीसरा स्थान है। तो बहुत बड़ी बात है ये, और आपसे पूछा भी जा सकता है कि हमारे देश का कौन सा रैंक है ग्लोबली। अगर बात करें अभी नेट जो गेन किया है हमने फॉरेस्ट एरिया बिटवीन 2010 से लेके 2020 तक जो हमने एरिया जो गेन किया है, किसका, फॉरेस्ट कवर का, है ना, ग्लोबली कितना किया है फॉरेस्ट एरिया का, बेसिकली हमने थर्ड रैंक पे आ गए हैं हम अगर वैश्विक लेवल पे बात करें तो। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सीधा सीधा पूछा जा सकता है कि हमने जो नेट गेन किया है एवरेज एनुअल 2010 से लेके 2020 तक जो फॉरेस्ट एरिया, तो ग्लोबली वैश्विक लेवल पे हमारी कौन सी रैंक है, तो हमारी रैंक है थर्ड, ठीक है, कौन सी रैंक है, थर्ड रैंक है, ये भी आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। और आगे कुछ जो ये I S F R का रिपोर्ट है, क्या है, Indian state of of forest report में कुछ बातें बोली गई है, ये भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स। बेसिकली ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हैं तो आपको याद रखनी है। तो Indian state of forest report का अनुमान है कि वर्ष 2019 में वनों और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक लगभग 7,204 मिलियन टन होगा, जो कि वर्ष 2017 में किए गए पिछले आकलन के अनुमानों की तुलना में 79.4 बिलियन टन कार्बन स्टॉक अधिक है। बेसिकली जो आकलन किया गया था 2017 के अंदर, उसमें जो कार्बन स्टॉक की बात करें तो वो उससे लेके 2019 में ज़्यादा की गुंजाइश की गई है, कितना, 79.4 मिलियन टन की। यह वन और वृक्षों के आवरण के माध्यम से निकले कार्बन उत्सर्जन की मात्रा 30.1 बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य होने के लिए परिवर्तित होता है। बहुत बड़ी बात है भाई, ये I S F R है जो Indian state of forest report है, ये आपको देखनी है क्योंकि यहाँ से अपडेट होती रहती है चीज़ें। तो आपको अगर ये पूछे कि कितना मिलियन टन 2019 में आ, कार्बन स्टोर की बात की गई है, स्टॉक की बात की गई है, तो 7204 मिलियन टन की बात की गई है। जो बेसिकली जो 2017 के अंदर जो एस्टिमेट लगाया था, जो असेसमेंट हुआ था 2017 में, उससे लगभग जो हमने एस्टिमेट लगाया है 2019 में, वो लगाया है कि 79.4 मिलियन टन है वो ज़्यादा कार्बन स्टॉक होगा कंपेयर करें अगर 2017 से तो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट कवर बढ़ रहा है, इसीलिए अगर फॉरेस्ट एरिया हमारा बढ़ रहा है इसीलिए तो ये चीज़ें हो रही है, तो तभी तो कार्बन का स्टॉक है वो बढ़ेगा। चलो बहुत बढ़िया। तो ये आपको पजल तो नहीं होना है, बेसिकली एक एक लाइन में थोड़ा डाटा को फीड रखना है। मैंने जब शुरू किया था तो बताया था कि कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो हमें याद रखनी है। अगर मैं बात करूं एक ये I S F R का जो रिपोर्ट है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की मैं बात करें तो कार्बन स्टॉक है ना वो कैसे राइज हुआ है। अगर मैं बात करूं 2011 में तो कार्बन स्टॉक देखो 6941 था, अगर 2013 की बात करें तो 7044, 2015 की बात करें तो 7082 और दो अगर 2017 की बात करें तो 7125 और अगर 2019 की बात करें तो सात हज़ार दो सौ चार है। तो ये देखो, ये यहाँ पे 7125 और 7204, कहीं ना कहीं हर जगह देखो बढ़ ही रहा है, ठीक है ना, बढ़ ही रहा है। अगर बात करें कार्बन स्टॉक का फॉरेस्ट में तो बढ़ ही रहा है हर बार। और यहाँ पे आप ईयर भी देख रहे हो कि हर कितने दो दो साल बाद हो रही है कैलकुलेशन, आप देख ही रहे हो ना। तो ये भी आपसे पूछ लेते हैं कि कितने टाइम में कैलकुलेट किया जाता है या असेसमेंट किया जाता है, तो इन एवरी टू ईयर, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस। और ये 2019 का जो अपने पास डाटा है इसमें I S F R जो है रिपोर्ट है वो 2021 की रिपोर्ट में 2019 के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ये देखो बेसिकली ये आपसे पैराग्राफ के तौर पे भी जो हायरार्की ऑर्डर में पूछा जाए कि क्या स्थिति है भारत की, तो हम कह सकते हैं कि कार्बन स्टॉक है फॉरेस्ट में वो राइजिंग ऑर्डर में ही है हमारा। ये स्टेटमेंट से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, असर्शन रीजनिंग में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर हम कुछ स्टेट्स के बारे में बात कर लें, among the Indian state Arunachal Pradesh has the maximum carbon stock in forest. ये भी अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कि भारत में कौन सा एक ऐसा राज्य है जो सबसे ज्यादा कार्बन स्टॉक रखता है फॉरेस्ट में, तो वो है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। लगभग एक हजार तेईस point eight four million ton carbon stock रखता है। और उसके बाद है मध्य प्रदेश, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले है अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद है मध्य प्रदेश, ठीक है, जो कार्बन स्टॉक करने वाले स्टेट्स की बात है। चलो बहुत बढ़िया। अगर इसके बारे में, अगर मैंग्रोव के बारे में बात करें, मैंग्रोव जो वनस्पति है वो भी भारत में देखो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। मैंग्रोव का बात करें, आपको पता है मैंग्रोव बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा डाइवर्स बायो बायोडाइवर्सिटी है वहाँ पे, जैव विविधता बहुत है, तो मैंग्रोव का बढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो अगर देखें मैंग्रोव आपने अगर देखो तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, दो हज़ार नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस में देखो कहीं ना कहीं हर बार थोड़ा इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही देख रहे हो आप। तो आपको ये भी पूछा जा सकता है फ्रेंड्स की जो मैंग्रोव कवर है वो किस ऑर्डर में है भारत में, वो बढ़ ही रहे हैं, ठीक है ना, बढ़ ही रहे हैं। इधर कुछ इधर डाटा भी आपको देख दिख रहा होगा, मैंग्रोव कवर स्क्वायर किलोमीटर में भी दिया हुआ है कि कितना कितना बढ़ रहा है स्क्वायर किलोमीटर में, ये भी आप देख सकते हो। लेकिन डाटा याद इतना नहीं होता है कि हर एक डाटा को आप रटने बैठ जाओ। बेसिकली आपको एक एक पैटर्न पता होना चाहिए कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है या किस ऑर्डर में है, ये बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि स्टेबल है। तो यहाँ से स्टेटमेंट या असर्शन रीजनिंग के क्वेश्चन बनते हैं, तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है मैंग्रोव कवर भी, और ये अच्छी बात है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अगर आगे मैं बात करूं, अगर ये इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन है कि जो हम विद्युत ऊर्जा का निर्माण करते हैं उसके बारे में बात कर रहा है, तो यह ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है और हर एक एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो increasing installed electric electricity generation capacity with a rising share of non fossil fuel based capacity. Basically आप अगर देखो तो भारत में जो इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है, विद्युत ऊर्जा का जो उत्पादन होता है वो थर्मल पावर प्लांट से ज़्यादा होता है, आपको पता ही है, coal based thermal power plant से, और वो एक जीवाश्म ईंधन है, फॉसिल फ्यूल है, और वो तरह तरह के पॉल्यूशन होते हैं और आपको पता है वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, तो दिक्कत ही है। तो अब हम धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, चीज़ों को रिन्यूएबल रिसोर्स की तरफ जा रहे हैं, सोलर की तरफ, विंड की तरफ, है ना। तो अब बेसिकली ये बताया है कि शेयरिंग किस तरह से जो हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कर रहे हैं वो कैपेसिटी कैसे हम शेयर बढ़ा रहे हैं नॉन रिन्यूएबल का, नॉन जो रिन्यूएबल फॉसिल फ्यूल का कैसे, नॉन फॉसिल फ्यूल को कैसे हम कम कर रहे हैं, रिन्यूएबल को कैसे बढ़ा रहे हैं। तो बेसिकली अगर यहाँ पे बात करें, अगर ये जो नीचे वाला है तो थर्मल वाला एरिया है, थर्मल वाला बेसिकली देखो ये वाला थर्मल वाला है, और ऊपर वाला जो ये आपको दिख रहा है ये और ये ग्रीन जो दिख रहा है ये रिन्यूएबल का है। तो रिन्यूएबल देखो, ये रिन्यूएबल का भी आप देखो, अगर अगर इस डायग्राम से भी देख रहे हो तो साइज बढ़ रहा है, तो जो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है वो भी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, मतलब उसकी तरफ हम बढ़ा बढ़ रहे हैं। और लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट्स को देखो तो ये भी देखो कहीं ना कहीं बढ़ ही रहे हैं। तो बेसिकली हमारा ये कहने का मतलब है इस इस इंस्टॉल्ड कैपेसिटी का जो ये आप डायग्राम देख रहे हो, उससे बेसिकली बात कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं हम जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं, जहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करते हैं, कोल बेस वगैरह, थर्मल पावर प्लांट वगैरह, उसके साथ साथ हम चीज़ों को वो उधर शिफ्ट होने की कोशिश कर रहे हैं जो रिन्यूएबल है, नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, चाहे लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट्स हो, ठीक है ना, सोलर एनर्जी हो, विंड हो, बायोमास हो, वहाँ शिफ्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। धीरे धीरे हम चीज़ों को बढ़ा रहे हैं। तो एक अच्छी न्यूज़ है, ये भी बहुत बढ़िया है। तो ये बेसिकली आपसे पूछा जा सकता है, इसमें आप ये परसेंटेज का भी रेशियो पूछा जा सकता है क्या, जैसे यूजीसी में कई बार पूछ लेते हैं कि न्यूक्लियर पावर प्लांट से एक हायरार्की दे देते हैं, थर्मल पावर प्लांट का दे देते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स का दे सकते हैं, लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट और न्यूक्लियर एनर्जी। तो इन चारों में से पूछ लेते हैं सबसे किस कम किस में एनर्जी प्रोडक्शन का होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन में सबसे भारत किसमें कर रहा है सबसे कम, तो ये कमेंट बॉक्स में आप आंसर दे सकते हो। इस तरह के क्वेश्चन का फॉर्मेशन होता है फ्रेंड्स। तो बेसिकली ये आपको ध्यान रखना है कि ये क्या है। और ये मैं जो पीडीएफ की बात कर रहा हूँ, आपको एक एक डाटा देखना हो तो पीडीएफ में अपने टेलीग्राम लिंक पे शेयर कर दूंगा, that is SWMG UGC NET के नाम से है, और इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक भी दे दूंगा, वहां से जाके ये आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलो आगे मैं अगर बात करूं फ्रेंड्स, आगे ये कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन फिर है, बड़े ध्यान से देखना है। ये कह रहा है कि जो हमने भारत ने, आपको पता ही है, हमने अभी पीछे बात की थी एनडीसी की, याद है ना आपको, एनडीसी की अभी बात करी थी जो आर्टिकल फोर के तहत पेरिस एग्रीमेंट वाले की, याद आया कुछ? तो यही कह रहे हैं कि वर्ष 2015 में प्रस्तुत जो प्रारंभिक एनडीसी है उसमें वर्ष 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों से संस्थापित विद्युत क्षमता का 40% प्राप्त करने का लक्ष्य था। ठीक है, यानी कि भारत का ये लक्ष्य था कि हम 2030 तक, टिल 2030 हम जो रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं, है ना, या फिर नॉन फॉसिल फ्यूल, यानी कि ऐसी चीज़ों से हम इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करेंगे जो एक तरह से रिन्यूएबल हो, है ना, वो हमारा लक्ष्य है चालीस परसेंट का, चालीस परसेंट का। और इस लक्ष्य को तो हमने 2030 से पहले ही प्राप्त कर लिया है, बहुत अच्छी बात है। और अब हमने जो अपडेट किया है, जो अपना एनडीसी है, इसको अपडेट किया हमने 2022 में, और अपडेट में हमने ये कहा है कि 2030 तक जो पहले हम 40 परसेंट की बात कर रहे थे उसको हम अब 50 प्रतिशत की बात कर रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो एनडीसी का हमने अपडेट किया है तो भारत 2030 तक कितना परसेंट की बात कर रहा है, तो बेसिकली भारत बात कर रहा है 50 परसेंट की, कि हम बेसिक कहाँ से जो नो फॉसिल फ्यूल सोर्स है ना, जहाँ से जीवाश्म ईंधनों का यूज ना करके, कोयला और ये यूज ना करके हम बेसिकली रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स से जो एनर्जी बनाएंगे वो 2030 तक 50 परसेंट का आपको कम्युनिटी बता दिया कि बायोमास, सोलर, टाइड और ये ये सारी एनर्जी को मिला के 50 परसेंट हम कर लेंगे 2030 तक। जो पहले हमारा 40 परसेंट का टारगेट था वो तो वो पहले अचीव कर लिया है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर वन के लिए, UGC NET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर टू इन्वायरमेंट साइंस के लिए, यूपीएससी के लिए, सब चीज़ों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। और अगर बेसिकली इन्वेस्टमेंट की बात करें, है ना, 2014 से किस तरह से इन्वेस्टमेंट कर रहा है भारत, ये जो राशि दी गई है ये यूएस डॉलर में दी गई है, कितने बिलियंस में कर रहे हैं। तो 2014 से लेके 2021 तक के डाटा को अगर देखो तो इन्वेस्टमेंट हर ईयर बढ़ ही रहा है। 6.1 बिलियन यूएस डॉलर के से 7.5 हुआ, 13 हुआ, फिर 13.4 हुआ, यहाँ आके थोड़ा सा डिक्रीजिंग ऑर्डर में आया। ये देखना, ये इंक्रीज हुआ, फिर थोड़ा 2014 में डिक्रीज हुआ, फिर 2019 में डिक्रीज हुआ, फिर 2020 में डिक्रीज हुआ और 2021 में फिर बढ़ गया। तो ये बेसिकली ये है कि आपसे पूछ सकते हैं कि investment in renewable in India since 2014 का जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है वो किस तरह का है। तो देखो शुरुआत में 2014 से लेके 2017 तक चीज़ें बढ़ी है, इन्वेस्टमेंट बढ़ा है, ठीक है ना, अगर ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट के अनुसार बात करें, फिर 18 में 17 से कम हुआ, फिर 19 में 18 से कम हुआ, फिर 20 में 19 से कम हुआ, फिर 21 में वापस से इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमने जो इन्वेस्टमेंट है वो करना शुरू किया। ये जो डाटा दिया गया है ये यूएस बिलियन डॉलर में दिया हुआ है, ये ध्यान रखना। यानी कि अभी 2021 की बात करें तो 11.3 यूएस बिलियन डॉलर की बात की गई है, ठीक है ना, है ना, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। ये इन्वेस्टमेंट है रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज में 2014 से, तो ये भी आपको हायरार्की पूछी जा सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं, ये एक projected optimum mix of installed capacity की बात की गई है कि हम दो हज़ार उनतीस तीस तक की आगे की बात की गई है कि कितना हम मैक्सिमम इंस्टॉल्ड कैपेसिटी से प्राप्त कर सकते हैं, है ना, मैक्सिमम कितना प्राप्त कर सकते हैं, प्रोजेक्ट किया गया है दो हज़ार उनतीस तीस तक, two thousand nine twenty nine to thirty. तो अगर बात करें हाइड्रो में ये है 7.46 हाइड्रो से, है ना। स्मॉल हाइड्रो से कितना है, लगभग यहाँ पे है 0.61। ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम सबसे ज़्यादा हमने प्रोजेक्ट किया है तो देखो कहाँ है, ये देखो सबसे ज़्यादा यहाँ प्रोजेक्ट किया हुआ है 34.28। ये डाटा है सोलर का, कि यहाँ हमने हमने सोचा कि सोलर में सबसे ज़्यादा ऑप्टिक ऑप्टिमम हम यूज़ कर पाएंगे दो हज़ार उनतीस से तीस तक लगभग 34.28%। अगर बात करें यहाँ पे, ये जो बेसिकली बात है ये कोल और लिग्नाइट की बात कर रहा है, है ना। और यहाँ पे बात हो रही है बायोमास की, ये वाली बायोमास की बात है, और ठीक है। और यहाँ पे विंड एनर्जी की भी बात हो रही है, विंड एनर्जी की। तो यहाँ पे देखो अगर ये सारा का सारा अगर मिला लेते हो आप रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल, तो सारा दिया हुआ है। तो रिन्यूएबल देखो धीरे धीरे बढ़ रहा है। यहाँ पे देखो ये रिन्यूएबल का डाटा कितना ज़्यादा अब धीरे धीरे बढ़ रहा है। जो अभी की स्थिति से हम दो हज़ार उनतीस तीस की स्थिति को देखते हैं तो प्रोजेक्ट किया गया है कि हम इतना कर लेंगे। तो ये डाटा भी आपको काफ़ी अच्छे से याद रखना है फ्रेंड्स। आपसे पूछा जा सकता है कि भारत सरकार ने जो प्रोजेक्ट रखा है, प्रोजेक्टेड एक ऑप्टिमल कितना मिक्स हम यूज पा लेंगे या इंस्टॉल्ड कैपेसिटी प्राप्त कर लेंगे दो हज़ार उनतीस तीस तक, तो ये भी आपको प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। सोलर से कितना परसेंट के लगभग बात की है, न्यूक्लियर से कितना की है, कोल और लिग्नाइट से कितना की है, स्मॉल हाइड्रो से कितना की है, बायोमास से कितना परसेंटेज की है। अगर ये परसेंटेज याद ना हो तो एक क्या है सीक्वेंस याद रख सकते हो। मे बी परसेंटेज तो याद ना हो कि हर एक का परसेंटेज याद करें, तो बेसिकली आप थोड़ा सा ये एक आइडिया लेके उससे एक सीक्वेंस बना सकते हैं कि इससे इतना की ज़्यादा इससे है, इससे कम इससे है, इससे कम इससे है, ऐसा आपको इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये देख सकते हो आप, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये उनतीस तीस की बात की है, है ना, हाँ ध्यान रखना। अब हमने आपको पता ही है भारत सरकार ने बहुत बड़ा बात की है किसके बारे में, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में बात की है। आपने दिनों दिन सुनते ही हो कि ग्रीन हाइड्रो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन कि हम एनर्जी को धीरे धीरे यहाँ से बनाएंगे, क्योंकि एनर्जी का संकट है तो उसको टेक्नोलॉजी को चेंज करके हम एनर्जी के उसको उभार करने की बात कर रहे हैं। तो 2030 तक संभावित परिणाम की क्या क्या बात की है, लाइकली आउटकम बाय 2030 क्या सोचा है इन हमने सोचा है कि प्रतिवर्ष कम से कम पाँच मिलियन मैट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता बनाएंगे, ये बात की है, ठीक है। यानी कि green hydrogen production capacity of at least five M M T million metric ton per annum, ठीक है। और जीवाश्म ईंधन के आयात में एक लाख करोड़ से अधिक की संचयी कमी और छह लाख से अधिक नौकरियों का सृजन करेंगे। कह रहा है कि cumulative cumulative reduction in fossil fuel import, यानी कि जो लगभग एक लाख करोड़ रुपए का, यानी कि हम आपको पता है फॉसिल फ्यूल बाहर से ही मंगवाते हैं, तेल वगैरह जीवाश्म ईंधन, तो अगर हम हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की तरफ जाते हैं तो 2030 तक लगभग हम एक लाख करोड़ जो इंपोर्ट पे लगाते हैं, एक तो वो बच जाएगा और 6 लाख नई जॉब्स का निर्माण होगा, ये बात की गई है। और कहा गया है कि अक्षय ऊर्जा की क्षमता में लगभग 125 गीगावाट की वृद्धि और वार्षिक जीएचजी के उत्सर्जन में लगभग 50 एमएमटी की कमी। कहने का मतलब है renewable energy capacity addition to about 125 gigawatt and abatement of nearly 50 MMT of annual greenhouse gas emission। यानी कि जो ग्रीन हाउस गैस का इमिशन है लगभग उसमें हम कितनी कमी ले आएंगे, 50 MMT की कमी ले आएंगे, है ना, मिलियन मेट्रिक टन की कमी ले आएंगे। लगभग ग्रीन हाउस गैस की कितनी कमी आ जाएगी, क्योंकि हम किस पे जा रहे हैं, हाइड्रोजन मिशन पे जा रहे हैं, फॉसिल फ्यूल का यूज नहीं करेंगे तो ग्रीन हाउस गैस वास्तव में कम होगी, तो इतना कम ले आएंगे हम, तो बहुत अच्छी बात है, ग्लोबल वार्मिंग से बच जाएंगे। और, और इसमें लगभग ये क्या है कि 125 गीगावाट का हम एडिशनल किसमें अक्षय ऊर्जा से बनाएंगे, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स से या कैपेसिटी को ऐड कर देंगे, तो बहुत अच्छा है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि क्या सोचा है हमने 2030 तक अगर ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लेके आते हैं तो क्या-क्या बदलाव की बात है, तो ये आप याद रख सकते हो कि ऐसे ऐसे बदलाव की बात हमने की है, ठीक है, याद रखोगे ना, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की बात है ये। चलो बहुत बढ़िया। अब एक है LTLEDS, ये क्या है? बेसिकली ये है long term low emission development strategy. क्या है? लॉन्ग टर्म, लंबे समय के लिए लो इमिशन डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी। एक ऐसी स्ट्रेटेजी बनाए जिसमें इमिशन यानी कि उत्सर्जन कम हो, एक लॉन्ग टर्म है यानी कि दीर्घावधि कम उत्सर्जन विकास रणनीति है। और इसमें क्या है, इसमें Indian submitted it long term low carbon development strategy on November 14 2022 at COP 27। ये याद रखना है, जो कॉप 27 हुई इजिप्ट में, मिस्र में, उसमें बात की भारत ने LTLEDS है, ये क्या किया, इस स्ट्रेटेजी के बारे में सबमिट किया, ये स्ट्रेटेजी के बारे में बताया। और बेसिकली इसमें क्या है, इन्होंने कहा है कि जो राष्ट्रीय हाइड्रोजन नीति के उद्देश्य को शामिल किया गया है इसमें, कि अगर हम इसको शामिल करते हैं तो एक तरह से लॉन्ग टर्म तो है लेकिन लो इमिशन डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी है। अगर हम ये यूज करते हैं तो हमारा जो इमिशन है, ग्रीन हाउस गैसेज का जो उत्सर्जन है वो बहुत कम हो जाएगा, जो हमने पीछे ही बात की है, है ना, 50 MMT तक हम ले आएंगे, तो यही बात की है कि राष्ट्रीय हाइड्रोजन नीति के उद्देश्य को शामिल किया गया है। हरित हाइड्रोजन उत्पादन उत्पादन का तेजी से विस्तार, देश में इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइजर विनिर्माण क्षमता में वृद्धि और वर्ष 2032 तक परमाणु क्षमता में 3 गुना वृद्धि, कुल अन्य मील के पत्थर हैं जिनकी परिकल्पना बिजली क्षेत्र के समग्र विकास के साथ की गई है। तो ये सारी बात की गई है कि हम जो न्यूक्लियर कैपेसिटी है उसको भी 2032 तक 3 फोल्ड इंक्रीज कर देंगे, 3 गुना बढ़ा देंगे। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि LTLEDS क्या चीज़ है, तो ये long term low emission development strategy है, यानी कि लॉन्ग टर्म है, लंबा समय है, लेकिन है लो इमिशन स्ट्रेटेजी है कि कम से कम उत्सर्जन हो। और ये जो हमने स्ट्रेटेजी सबमिट की इंडिया ने, वो कब सबमिट की? नवंबर 14 2022 को, जो कोप 27 में जो चल रहा था कोप 27, वहीं पे ये सबमिट किया गया। तो इसमें बेसिकली बात की गई है हमारी जो हाइड्रोजन नीति है उसके बारे में बात की गई है, नेशनल हाइड्रोजन पॉलिसी के बारे में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, आगे चलें फ्रेंड्स। आगे भी बहुत अच्छी अच्छी बात है। और क्या है इसमें? Increased use of biofuel specially ethanol blended in petrol, है ना। जैव ईंधन के उपयोग में वृद्धि की बात की गई है और पेट्रोल के अंदर इथेनॉल के सम्मिश्रण की बात की गई है। और इसमें क्या है, India aspires to maximum the use of electric vehicle, और ये भी बोला गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिकल व्हीकल यूज करें। Ethanol blended to reach 20% by ethanol supply year 2025 to 2026, यानी कि 20% हम तेल के अंदर यानी कि पेट्रोल के अंदर की लगभग इथेनॉल का मिश्रण की बात कर रहे हैं। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बढ़ाएंगे जिससे कम से कम ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कम होगा और फॉसिल फ्यूल का यूज भी कम होगा। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कितने ब्लेंडेड की बात की गई है, कितने परसेंट इथेनॉल मिश्रण की बात की गई है, 20% इथेनॉल मिश्रण की बात की गई है, ठीक है। 20% पेट्रोल के अंदर 20% इथेनॉल मिला देंगे। आपको पता है इथेनॉल है, इथेनॉल एक बायोफ्यूल है, इथेनॉल तो इथेनॉल एक बायोफ्यूल है ना, तो 20% इसको मिला देंगे किसके अंदर, पेट्रोल के अंदर। तो कम से कम पेट्रोल में 20% इथेनॉल आ गया, तो रिप्लेस कर रहे हैं धीरे धीरे, तो ये अच्छी बात है, बायोफ्यूल है ये, ठीक है। चलो तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में ये भी बता दीजिए, क्योंकि आप इतना तो बेसिक से बता ही देंगे कि इथेनॉल है वो कहाँ, किस, कैसे प्रोडक्ट, कैसे इसका उत्पादन होता है इथेनॉल का, कैसे प्रोडक्शन होता है, बता दीजिए प्लीज एक बार, ठीक है। बायोफ्यूल का कैसे होता है, इसका क्या यूज होता है एज ए रॉ मटेरियल। आगे है, ये भी अच्छे से याद रखना है, India rank eight, India ranks eightieth in the world and fourth in the Asia among the mega diverse countries in the world. विश्व में विशाल विविधता वाले देश में भारत का स्थान आठवां और एशिया में चौथा है। याद रखना, जो जैव विविधता है ना, बायोडाइवर्सिटी है, वो भारत की अगर बात करें, अगर वर्ल्ड लेवल पे बात करें, विश्व लेवल पे, तो भारत का आठवां स्थान है। अगर बात करें एशिया लेवल पे, तो भारत अगर मेगा डाइवर्सिटी है, ये जैव विविधता है, इसमें भारत का चौथा स्थान है, एशिया में चौथा स्थान है। सिर्फ एशिया की बात करें तो चौथा स्थान है। अगर सारे विशाल देश जितने भी है विश्व में बात करें, पूरे वर्ल्ड लेवल पे बात करें, तो भारत का इसमें आठवां स्थान है। याद रखना, ये भी पूछा जा सकता है कि बायोडाइवर्सिटी की क्या स्थिति है भारत में, तो स्टेटमेंट से क्वेश्चन देके कि इसका एशिया में चौथा स्थान है, विश्व में आठवां स्थान है, हाँ ठीक बात है, ऐसे इनका नंबर बदल देंगे, आठवें की जगह दसवां लिख देंगे, या इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड्स, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया।
आगे बात करें, ये देखो प्लास्टिक के बारे में बात करें, global average of plastic per capita consumption is 28 kilogram. अगर बात करें वैश्विक लेवल पे, तो वैश्विक लेवल पे जो पर कैपिटा प्लास्टिक का जो कंजप्शन हो रहा है, पर कैपिटा कितना कंजप्शन हो रहा है, कितना 28 किलोग्राम प्लास्टिक का। और इंडिया की बात करें तो, भारत की बात करें तो प्लास्टिक कंजप्शन है वो पर कैपिटा 11 किलोग्राम है। ये भी आपको पूछा जा सकता है कि ग्लोबल के प्रोस्पेक्टिव में इंडिया में प्लास्टिक कंजप्शन कैसा है, तो कम है, क्योंकि ग्लोबल लेवल पे देखें तो पर कैपिटा कंजप्शन कितना है, 28 किलोग्राम, 28 किलोग्राम है, जबकि भारत में देखें तो 11 किलोग्राम है। तो यहाँ पे आपको रूल्स के बारे में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, एक्ट के बारे में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ये इन्वायरमेंटल साइंस के लिए जो पेपर टू है यूजीसी का वहाँ और यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, और पेपर वन में भी ये क्वेश्चंस जो पूछे जा सकते हैं। तो हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ये जो मैं बात करूंगा कि कौन कौन सा अमेंडमेंट रूल है, एक्ट है, इसके बारे में ध्यान रखना, क्या क्या चीज़ें इसमें अलग है ये थोड़ा ध्यान रखना। तो plastic waste management amendment rule कब हुआ, ये अमेंडमेंट कब हुआ, अगस्त 12 अगस्त 2021 को, ठीक है ना। और ये क्या प्रोहिबिट कर रहा है देखना, plastic waste management amendment rule 2021 prohibiting identify single use plastic item by 2022। जो सिंगल यूज प्लास्टिक आइटम्स हैं उसको 2022 तक बिल्कुल रोक देने की बात कर रहा है। कौन सा, plastic waste management amendment rule 2021, क्योंकि अमेंडमेंट का मतलब संशोधन हुआ 2021 में, तो ये हो गया plastic waste management amendment rule 2021। और आगे ये जो थिकनेस वाली चीज है, ये आपसे कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ लिया कि जो थिकनेस है प्लास्टिक का वो कौन से थिकनेस की बात कर रहा है। जो कैरी बैग्स का है, जो थिकनेस पहले 50 की बात हो गई थी, अब क्या है, thickness of plastic carry bags increase from 50 to 70 microns from 13 September 2021 and 120 microns with effect from 31 December 2022। यानी कि पहले हम बैन करने की प्रोहिबिट की बात कर रहे थे कि 50 माइक्रॉन्स की बात कर रहे थे, लेकिन अब 30 सितंबर 2021 तक 50 से 75 माइक्रॉन्स की बात कर दी कि इतनी मोटाई वाले बैन हो जाएंगे, और उसके बाद 120 माइक्रोन तक 31 दिसंबर 2022 तक की बात हुई थी, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि थिकनेस के बारे में क्या क्या बातें की गई है, कितनी मोटाई के प्लास्टिक के बारे में बात की गई है, 50 से 75 और फिर 120 माइक्रोन्स तक की बात की गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कई बार यूजीसी भी क्वेश्चन पूछती है और सिविल सर्विसेज में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। आगे मैं बात करूं friends, the government published the battery waste management rule. ये भी याद रखना, बैटरी का जो वेस्ट निकलता है वो भी बहुत खतरनाक होता है, तो बैटरीज यूज करते हैं हम। तो बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022 पब्लिश किया गया on August 24 2022 to ensure environment sound management of waste batteries. जो भी वेस्ट निकलता है बैटरीज के, उसके मैनेजमेंट के लिए एक बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022 पब्लिश किया गया। और इस न्यू रूल में क्या बात की गई है ये देखना, new rule will replace batteries rule 2001। पहले, इससे पहले रूल था वो 2001 का था, तो नया रूल जो आया है 2022 वाला, वो पहले वाला जो रूल था उसको रिप्लेस करेगा। तो आपसे पूछ सकते हैं कि जो 2022 का waste battery waste management rule आया है वो कौन से रूल को रिप्लेस कर रहा है। तो बेसिकली जो 2001 का रूल था उसको रिप्लेस कर रहा है। द और ये रूल क्या करेगा, क्या क्या कवर करेगा। The rules cover all types of batteries. जो नया रूल है बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022, ये क्या क्या, the rules will cover all all type of batteries. Electrical vehicle में जो बैटरीज आती है उसको भी कवर करेगा, पोर्टेबल बैटरीज है जो पोर्टेबल है इधर उधर लेके जा सकते हैं वो बैटरीज को, ऑटोमोटिव बैटरीज को भी और इंडस्ट्रियल बैटरीज को, सबको इंक्लूड करेगा जो न्यू रूल है, जो बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022 है, जो रिप्लेस कर रहा है पुराने वाले को 2001 वाले को, ठीक है। और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म यूज हुई है, दैट इज ईपीआर। यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, दैट इज ईपीआर। ईपीआर है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, विस्तारित निर्माता उत्तरदायित्व की बात की गई। और इसमें यह कहा गया है कि जहां बैटरी के निर्माता अपशिष्ट बैटरी के संग्रह, पुनर्चक्रण, नवीकरण और कचरे से नई बैटरी में बरामद सामग्री के उपयोग के लिए जिम्मेदार होंगे। यानी कि इसमें यह बोला गया है जो बैटरी बना रहा है, मैन्युफैक्चरर है, उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है सारी की सारी। The rule function based on the concept of extended producer responsibility, जो उत्पादक है उसकी उत्तरदायित्व को बढ़ाया गया है। Where the producer of battery are responsible, जो बैटरी का उत्पादन कर रहा है, जैसे किसी का बैटरी का प्रोडक्शन है तो वही रिस्पॉन्सिबल है हर चीज के लिए। किसके लिए? उसके कलेक्शन के लिए, रिसाइकलिंग के लिए, है ना, रिफर्बिशमेंट के लिए, और बैटरी वेस्ट जो भी वेस्ट निकला है उसका भी वही उसको पूरा का पूरा यूज करेगा और उसी से नई बैटरीज का निर्माण हो सकता है तो करेगा। यानी कि and the use of required material from the waste into new batteries, वो उसका ही होगा। प्रोडक्शन करके पीछा नहीं छुड़वा सकता कि मैंने प्रोड्यूस कर दिया अब आगे देखो, नहीं, आपने प्रोड्यूस किया है तो उसकी सारी चीज़ का उसका कलेक्ट भी आप करोगे, है ना। उसकी बैटरी से अगर कोई वेस्ट से नई चीज़ें बन सकती है तो बनाओगे, नई बैटरीज में डल सकती है तो नई बैटरीज में डालोगे। ये सारा काम कर दिया है किसमें, इसमें नई रूल में। और इसका नाम है ईपीआर, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। जैसे माँ बाप बच्चे को पैदा करते हैं तो ये नहीं है कि सिर्फ पैदा कर गया छोड़ दिया, ऐसा नहीं है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, कैसा पढ़ाई कर रहा है, कैसे तैयारी कर रहा है, किस तरह से इसका फोकस है जीवन पे, है ना, वापस इसको सही रास्ते पे लेके कैसे आना, ये सारी बात यही है ईपीआर में। कि सिर्फ प्रोडक्शन कर दिया ये सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, आपको हर चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा। तो ये न्यू रूल में अच्छी, और ये टर्म आपसे पूछी भी जा सकती है भाई कि ईपीआर क्या है, जो न्यू रूल में शामिल की गई है वेस्ट मैनेजमेंट के ईपीआर, ठीक है।
अब ई वेस्ट के बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ई वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट निकलता है, आपको पता है बहुत बड़ी एक चैलेंज है हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का। तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में क्या है, the government notified the e waste rule 2022 on November 2 2022. This rule will replace the e-waste management rule 2016 and will be effective from 1 April 2023. तो आपसे पूछा जा सकता है जो नया ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल आया है वो कब से इफेक्ट में आएगा, वो आएगा 1 अप्रैल 2023 से इफेक्ट में आएगा। दूसरा आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये कौन से रूल को रिप्लेस करेगा, तो आप बताओगे 2000 रूल जो 16 का जो रूल था उसको रिप्लेस करेगा। और यही बात है इस रूल के अंदर जो ई वेस्ट मैनेजमेंट के रूल के अंदर जो नई बात आएगी वो वही जो हमने बात अभी पीछे की है ईपीआर, यानी कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को शामिल किया गया है ई वेस्ट रिसाइकलिंग के अंदर, है ना। क्योंकि इसमें ये सारी बात वही जो हमने की, आपने प्रोडक्शन कर दिया सीधा वो नहीं चलेगा, सारी चीज़ों के लिए आप रिस्पॉन्सिबल होंगे। तो ये ईपीआर शामिल किया गया है जो न्यू जो वेस्ट मैनेजमेंट के रूल्स आ रहे हैं उसमें, चाहे बैटरी का हो चाहे ई वेस्ट का हो, तो ये आपको ईयर भी याद रखनी है, कब आया कैसे आया, उसमें क्या चीज़ें नहीं शामिल की गई है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। और अगर मैं कुछ थोड़ा आगे और बात करूं फ्रेंड्स, ये एक स्टेट का नाम है सिक्किम। आपको पता है बहुत अच्छा काम कर रहा है ये स्टेट, और ये स्टेट क्या कर रहा है, ये फर्स्ट स्टेट बन गया है पूरे विश्व में, है ना, जो जैविक खेती कर रहा है, पूरा पूरा का पूरा राज्य, ठीक है ना। Sikkim voluntary adopted going organic, है ना, and the process of getting the total cultivable land of 58,168 hectare under organic farming commenced to ground level in 2010. It became the first state in the world to become fully organic, and other state including Tripura and Uttarakhand have to set similar targets. इसके पीछे पीछे कौन से स्टेट चल रहे हैं, त्रिपुरा और उत्तराखंड भी चल रहे हैं, लेकिन सिक्किम एक पूरा का पूरा विश्व में, पूरे के पूरे वर्ल्ड में पहला एक स्टेट बन चुका है जो स्टेट पूरी की पूरी तरह से किस पे है, ऑर्गेनिक खेती कर रहा है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा राज्य है, कौन सा ऐसा स्टेट है जो पहला राज्य बन चुका है ऑर्गेनिक खेती में पूरे विश्व में, तो वो है सिक्किम। कौन है? सिक्किम। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए न्यूज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट आपको सीखना भी चाहिए, हर स्टेट को सीखना चाहिए कि हम भी ऑर्गेनिक की तरफ जाएं, ठीक है, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य बहुत ज़रूरी है। और ऐसा नहीं है कि प्रोडक्शन बहुत कम होता है, अगर सारे लोग इसी का ऐसे ही प्रोडक्शन करेंगे तो चीज़ें मैनेज भी हो जाएगी, है ना, क्योंकि दवाई कहीं ना कहीं जो हम यूज़ करते हैं केमिकल, वो इतना हेल्थ पे लग जाता है ना, लगता तो वही, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, United Nation General Assembly in seventy fifth session during 21 declared 23 the international year of millets. ये याद रखना है कि कौन से ईयर को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। मोटा अनाज जैसे बाजरा है और है, इस मोटा अनाज ईयर है ना, माइल्स का जो कौन सा ईयर है उसको घोषित किया गया है 2023 को किया है, जो किसने, यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में। तो आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से वर्ष को, है ना, 2000, कौन से वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया है, वो किया गया है 2023 के साल को। मोटा अनाज आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो बाजरा होता है वो मोटा अनाज है, तो वो बहुत अच्छा होता है। एक जैसे सर्दी में बाजरा खाने से एक अच्छा रहता है, है ना, क्योंकि उसमें फाइबर्स बहुत होते हैं, फाइबर्स की बात होती है, समझ रहे हो। चलो बहुत बढ़िया, तो ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलो फ्रेंड्स आगे बात करें, एक एनुअल एफडीआई की बात करें, जो फॉरेन की इन्वेस्टमेंट की बात है फ्रेंड्स, तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। इकोनॉमिक्स का जो सेकंड पेपर है आपसे, और यूपीएससी में भी General Paper में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो प्री में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बेसिकली कौन कौन से सेक्टर से हम, आपने देखा होगा लास्ट कुछ ईयर्स में हमने जो एफडीआई है उसका बढ़ाई है कहीं ना कहीं, है ना। देखो अगर अगर बात करें यूएस डॉलर 12.1 बिलियन था अगर फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो, और अगर बात करें 2022 की तो देखो ये है 21.3 बिलियन, कितना बढ़ चुका है जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है। और कौन कौन से सेक्टर में हमने कितना किया है अचीव, ये देख सकते हैं हम यहाँ पे। अगर sector wise FDI equity inflow करें 2022 से 23 तक, अप्रैल सितंबर 2022 23 का 22 का, तो ये इतना हमने कर लिया है। ये सारा सर्विस सेक्टर में कितना किया है, अगर आप ज़्यादातर देखो सर्विस सेक्टर है और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर में है काफ़ी ज़्यादा, है ना, सर्विस सेक्टर में है। तो ये भी आपसे हायरार्की में पूछा जा सकता है कि एफडीआई का क्या सिनेरियो है, लेकिन एक सीधा सा आंसर ये है कि हमने एफडीआई ने कहीं ना कहीं पिछले सालों में जंप ही किया है। अगर बात करें फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो 12.1 बिलियन यूएस डॉलर था। अगर 2024 की फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो यूएस डॉलर 21.3 बिलियन डॉलर की बात हो रही है। तो कहीं ना कहीं हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही हैं, बढ़ ही रहा है। और कौन से सेक्टर में कितना है सेक्टर वाइज दिया हुआ है, ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स। और ये मैं आपको कह रहा हूँ कि ये सारे डाटाज अगर आपको याद रखना है तो अपना टेलीग्राम लिंक है S W M G U G C NET के नाम से, वहाँ टेलीग्राम लिंक पे आपको मैं शेयर कर दूंगा ये पूरी की पूरी पीडीएफ फाइल, और आप वहाँ से ले सकते हो, ठीक है। और मैं अपना जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी टेलीग्राम का लिंक डाल दिया जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हो। तो फ्रेंड्स हमने बहुत सारी बातें करने की कोशिश की कि क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट बातें करी है फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से आप इन चीज़ों को सबको याद रखें। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन इन्वायरमेंट से संबंधित, इकोनॉमिक्स से संबंधित क्या-क्या चीज़ें थी और एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें थी वो हमें याद रखना है।
तो ये Paper-1 के लिए इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे पूछते रहते हैं ये किस कौन से एग्जाम के लिए, वैसे तो हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कहीं ना कहीं क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। Paper-1 के लिए, पेपर 2 में कौन कौन सा, इन्वायरमेंट साइंस के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, कॉमर्स के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, इकोनॉमिक्स के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है ना, हर जगह ना कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। और यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है ही, आपको पता ही है, कहीं 13-14 क्वेश्चन परी में पूछे जाते हैं, मेंस में भी कोई डाटा यूज करने पड़ते हैं, तो यह हर जगह एग्जाम में कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट मिलेगा ही। और फ्रेंड्स आप लोगों को लास्ट में एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि प्ले स्टोर में अपनी ऐप है जिसका नाम है SWMG success with Mukesh Goyal. अगर आप हमारे साथ Paper-1 पढ़ना चाहते हैं जो कंपलसरी पेपर है, और पेपर 2 EVS पढ़ना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं फ्रेंड्स। नए सेशन हम चालू हो चुका है, जो अगर आप जून 2023 के लिए आप ये तैयारी कर रहे हैं तो आप जुड़ सकते हैं। हमारी ऐप है प्ले स्टोर में जिसका नाम है SWMG, आप इंस्टॉल करिए, उसको रजिस्टर करिए और कोर्स पे जाके पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन वहाँ है। और कोई दिक्कत आए तो नीचे जो नंबर है उस पर व्हाट्सअप करके आप कोई भी डिटेल को ले सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम दोनों माध्यम में पढ़ते हैं, हिंदी और इंग्लिश में, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। तो आप अपना चित्त शांत रखें, रिलैक्स रहें और ये हमेशा बात अपने मन में रखें फ्रेंड्स, किसी भी तरह की जल्दबाजी ना करें, हमेशा चित्त को शांत रखें और खुश रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, ऑल द वेरी बेस्ट। और इसी तरह से तैयारी करते रहें और किसी भी तरह का कोई बर्डन दिमाग में ना लें, रिलैक्स होकर जितनी ज़्यादा चीज़ों को अच्छे से करोगे ना उतना ही वो परमानेंट मेमोरी में जाती है, नहीं तो चीज़ें भूल जाओगे, गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, all the very best, thank you, thanks a lot friends. Hello friends, आप कैसे हो सब लोग? UGC NET Paper-1 की तैयारी कैसी चल रही है? अगर कंफ्यूजन है, अगर कोई ना कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं SWMG application पे, जिसमें हम लाइव सेशन, लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड सेशन भी आपको प्रोवाइड करवाते हैं। और कोई भी बैरियर नहीं है लैंग्वेज का, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में हम तैयारी करते हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं और हर कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं तो आइए और SWMG पे मिलकर तैयारी करते हैं, चित्त को शांत रखते हुए। ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot friends.